YouTube channel Eklavya study point में। मेरा नाम है satender pratap और आज इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास ट्वेल्व क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हम क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री लेकर आने वाले हैं, तो बच्चों एस ए वन का तो हमने फिलहाल नहीं बनाया है क्योंकि शुरुआत हमने आज से की है, अगर तो हम एस ए टू का सिलेबस पहले पढ़ाएंगे, ठीक है। जब हमारा एस ए टू कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम बात करेंगे एस ए वन की। तो इलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री है और अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, यानी कि एनसीईआरटी बुक के अनुसार आपको यहाँ पे सब कुछ बताया जाएगा। तो आपको एक एक पॉइंट को ध्यान से सुनना है, समझना है कि बहुत सारी फालतू की चीजें भी होती है, लेकिन हम आपको वो नहीं बताएंगे, बिल्कुल टू द पॉइंट बताएंगे, एक एक वही पॉइंट बताएंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो आपको ध्यान से देखना है वीडियो को, ठीक है। और एक बात और बता रहा हूं कि कोई बार बार कमेंट करके इरिटेट ना करे इस चीज के लिए। जैसे जैसे हमें टाइम मिलेगा हम आपको आगे के जो पार्ट हैं वो अवेलेबल करवा देंगे, ठीक है। Part-1 है आज अवेलेबल करवा रहे हैं, जैसे ही टाइम मिलेगा इसका जो सेकंड पार्ट है वो भी आ जाएगा। तो शुरू करते हैं। जैसे बच्चों हमारा जो चैप्टर है सिक्स वो है तीन वर्ग। तीन वर्ग हमारे चैप्टर का नाम है, तो इस तीन वर्ग के बारे में जानेंगे। बच्चों ये बात करते हैं हम यूरोप के इतिहास की बात कर रहे हैं, यूरोप कंट्री की, ठीक है। होता क्या था, ऐसा माना जाता था उस टाइम पे कि तीन वर्ग होते हैं समाज में, और समाज के ये जो तीन वर्ग होते हैं इसमें हर इंसान इन तीन में से किसी ना किसी वर्ग से संबंधित होता है। जैसे पहला वर्ग जो था वो था पादरी वर्ग, दूसरा जो था वो अभिजात वर्ग, तीसरा वर्ग जो था वो कृषक वर्ग था यानी किसान वर्ग। तो ऐसा माना जाता था कि अपने काम के अनुसार हर व्यक्ति किसी ना किसी वर्ग से जुड़ा होता है। और ये आगे हम इन तीनों पे ही डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन फिलहाल हम क्या करते हैं, एक टॉपिक पढ़ लेते हैं, सामंतवाद, फ्यूडलिज्म। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, ठीक है। सामंतवाद काफी ज्यादा मतलब एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि सामंतवाद क्या होता है। यहाँ पे जो शब्द है सामंत, ठीक है, सामंत का मतलब होता है यहाँ पे लॉर्ड। लॉर्ड का मतलब है यहाँ पे किसी, आ, जैसे कि कोई मालिक होता है, यहाँ पे इसका अर्थ है मालिक से। तो सामंतवाद शब्द का प्रयोग मध्यकालीन यूरोप के, जब मध्यकालीन यूरोप के इतिहास की अगर हम बात करते हैं तो उसमें आर्थिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, सामाजिक संबंधों, इन सभी का वर्णन करने के लिए सामंतवाद शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो ये एक बहुत ही कॉमन, बहुत ही यूज होने वाला वर्ड था सामंतवाद, और ये जो प्रथा थी इसके बारे में भी हम आगे चर्चा करने वाले हैं। तो अब शुरू करते हैं अपना ये टॉपिक, ठीक है। सामंत का अगर हम बात करते हैं सामंतवाद में, तो ये इंग्लिश में फ्यूडलिज्म कहा जाता है। तो ये जो फ्यूड वर्ड है ये कहाँ से बना और कैसे, मतलब समझो। देखो जर्मन लैंग्वेज जो होती है, जर्मन भाषा जो होती है, उसमें एक शब्द होता है फ्यूड, एक वर्ड होता है फ्यूड। फ्यूड का मतलब होता है जमीन का टुकड़ा, ठीक है।
फ्यूड का अर्थ होता है जमीन का टुकड़ा। आर्थिक संदर्भ में अगर हम सामंतवाद को समझने का प्रयास करेंगे तो इसमें यह होता है बच्चों कि सामंतवाद जो है उसमें कृषि उत्पादन की तरफ इशारा किया जाता है। सामंत का मतलब मैंने आपको बताया था लॉर्ड, लॉर्ड का मतलब है यहाँ पे मालिक, और कृषक, ठीक है, कृषक जो है वो किसान है, मजदूर आप उसे समझ सकते हो, इनके संबंधों पे आधारित है सामंतवाद। क्या होता था बच्चों, जो किसान थे वो अपने खेतों के साथ साथ, अपने खेतों में तो वो खेती करते थे, जुताई करते थे, लेकिन उसके साथ साथ जो लॉर्ड होता था, जो मालिक होता था, उसके खेतों पर भी वो काम करते थे। लॉर्ड को, लॉर्ड जो होते थे उनका कृषकों पर न्यायिक अधिकार होता था, यानी वो चाहे तो कृषक को सजा भी दे सकता था, ठीक है, उस पर उनका न्यायिक अधिकार है। कहने का मतलब ये है कि जो लॉर्ड है, जो यहाँ पे जो मालिक है, जो सामंत है, वो बहुत ज्यादा शक्तिशाली है, और जो कृषक है वो उसके अंडर में काम करते हैं, ठीक है। इन चीजों को हमें ध्यान से समझना है, बस हमें यहाँ पे ऐसा कुछ था नहीं। आगे बात करते हैं इसी में, तो इसमें यह हो जाएगा बच्चों कि इसी कारण सामंतवाद केवल आर्थिक नहीं बल्कि इसमें सामाजिक राजनीतिक पहलू का पर भी अपना अधिकार कर लिया था। हम सामंतवाद जब यूज करेंगे शब्द तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आर्थिक घटना या आर्थिक व्यवस्था से रिलेटेड ही होगा, ये सामाजिक और राजनीतिक पहलुओं पर भी विचार करेगा। इसकी जड़ें जो थी वो रोमन साम्राज्य की प्रथा, फ्रांस के राजा शार्लमेन, इनसे रिलेटेड है, ठीक है। रोमन साम्राज्य जो था, आपको पता है रोमन साम्राज्य का पतन हुआ। रोमन साम्राज्य में जो धर्म था वो मेन धर्म जो था वो क्रिश्चियन धर्म था, जिसे हम ईसाई धर्म कहते हैं। लेकिन जब रोमन रोमन साम्राज्य का पतन हो गया था, लेकिन साम्राज्य का पतन जरूर हुआ, लेकिन वो जो धर्म था ईसाई धर्म, वो खत्म नहीं हुआ था। तो ये सारी बातें जो है हम आगे डिटेल में जानेंगे, ठीक है। तो सामंतवाद की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जड़ें रोमन साम्राज्य की प्रथा में शुरू में ही मिल जाती है, और फ्रांस के राजा होते थे शार्लमेन, उनके समय में भी ये चीजें मिलती थी। सामंतवाद यूरोप के अनेक भागों में ग्यारहवीं सदी में शुरू हुआ था, यानी कि यूरोप के अगर ज्यादातर भागों में बात करते हैं तो हमें ऐसा पता लगता है कि ग्यारहवीं सदी में सामंतवाद यूरोप के ज्यादातर भागों में शुरू हुआ था, लेकिन उससे पहले रोमन साम्राज्य वगैरह में जो थी ये सारी चीजें रही होंगी। बात कर लेते हैं अब यहाँ पे हम फ्रांस और बात कर लेते हैं इंग्लैंड। फ्रांस और इंग्लैंड, ये पहले इसका नाम होता था गॉल। मैं आपको एक बार मैप में दिखाने की कोशिश करता हूं, आप इसको मैप में ध्यान से देखें, फिर मैं आपको समझाता हूं। देखो आपके सामने ये जो है ये गॉल है, और इसके बीच में ये जो संकरा रास्ता है, ठीक है, जल, इसको इंग्लिश चैनल कहते हैं। जब ये गॉल को पार करते हैं हम इससे, तो इधर आ जाता है इंग्लैंड, ठीक है, इंग्लैंड, और इसी गॉल का नाम बाद में पड़ा था फ्रांस। यानी कि फ्रांस आज के टाइम पे अगर आप मैप देखो, देखोगे तो आपको फ्रांस दिखेगा, और फ्रांस के ऊपर देखोगे अगर आप मैप में थोड़ा सा तो आपको इंग्लैंड दिखेगा। तो ये गॉल कैसे फ्रांस बना इसके बारे में हमें समझना है, ठीक है।
तो फ्रांस और इंग्लैंड के बारे में हम जान चुके हैं, हमने आपको मैप में दिखाया है। देखो, एक जगह होती थी जिसका नाम था गॉल। रोमन साम्राज्य का एक प्रांत था, यानी गॉल जो है वो रोमन साम्राज्य की एक जगह होती थी। यहाँ पे क्या था, ये जो जगह ऐसी थी जो कृषि के लिए बहुत बढ़िया थी, यानी कि यहाँ पे खेती उपयुक्त खेती के लिए उपयुक्त जगह थी, यानी खेती के लिए ये बहुत ही अच्छी जगह थी। जर्मनी की एक जाति थी, ठीक है, जनजाति, जाति आप जो कहते हो इसे। तो हुआ क्या बच्चों कि जर्मनी की ये जो जनजाति थी इसका नाम था फ्रैंक। आपको देखो यहाँ पे दिख रहा है फ्रैंक। अब मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूं। मैंने यहाँ पे लिखा है फ्रैंक और यहाँ पे मैंने लिखा है फ्रांस। अब आप इन दोनों शब्दों को बहुत ध्यान से देखो, फ्रैंक फ्रांस, फ्रैंक फ्रांस, दो चार बार अगर आप लगातार बोलोगे फ्रैंक फ्रांस, फ्रैंक फ्रांस, तो इस तरीके से आपको पता लगेगा कि ये जो जर्मनी की एक जनजाति थी जिसका नाम था फ्रैंक, उसने ही इसको अपना नाम दिया था। ठीक है, इस जगह को जो गॉल जो जगह है, जर्मनी की एक जनजाति है, उसने उसको अपना नाम दिया और उसके बाद जो गॉल है वो बन गया फ्रांस। I hope आपको समझ में आया होगा। मैं आपको फिर से एक बार समझा देता हूं कि एक जगह थी जिसका नाम था गॉल, उसको जर्मनी की एक जनजाति थी जिसका नाम था फ्रैंक, उस फ्रैंक ने उसको अपना नाम दे दिया गॉल को, यानी कि अब ये गॉल नहीं रहा, अब ये बन गए फ्रांस। ठीक है, तो जर्मनी की एक जनजाति फ्रैंक थी जिसने अपना नाम दिया गॉल को और उसके बाद बन गया ये फ्रांस। मैंने आपको दो से तीन बार रिपीट करके बताया इसको, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए ये। ठीक है, इंग्लैंड स्कॉटलैंड द्वीपों को ग्यारहवीं सदी में फ्रांस के प्रांत नॉर्मंडी के राजा द्वारा जीता गया। हुआ क्या था बच्चों कि ये जो इंग्लैंड स्कॉटलैंड जो द्वीप थे वो ग्यारहवीं सदी में, बात यहाँ पे चल रही है ध्यान से देखना, ग्यारहवीं सदी की। ग्यारहवीं सदी में क्या हुआ था, फ्रांस के प्रांत, फ्रांस में एक प्रांत था, एक जगह थी नॉर्मंडी। क्या था उस जगह का नाम? नॉर्मंडी। नॉर्मंडी के जो राजकुमार थे, राजा थे, राजकुमार, उन राजकुमार के जरिए जीत लिया जीत लिया गया था स्कैंड और इंग्लैंड और स्कॉटलैंड द्वीपों को। तो आपको ये समझना है, ठीक है। आपको करना क्या है, मैं आपको इसका PDF जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है वहां पे लिंक एक दूंगा, आप वहां से PDF को डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, PDF को डाउनलोड करके आप अच्छे से दो बार पढ़ें और वीडियो को एक बार देख लें, आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। और आपको एक बात और बता देता हूं बच्चों की इलेवेंथ क्लास की जो हिस्ट्री है ना, ट्वेल्थ क्लास के मुकाबले अगर हम दोनों का कंपेयर करते हैं तो इलेवेंथ क्लास की जो हिस्ट्री है वो थोड़ी टफ है। ट्वेल्थ क्लास की जो हिस्ट्री है बहुत सीधी, सिंपल, इजी, एकदम साधारण सी है। तो आप एक बार इलेवेंथ पास हो जाओ, उसके बाद ट्वेल्थ में आओगे तो आपको हिस्ट्री जो है इंटरेस्टिंग लगने लग जाएगी। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हम अपने टॉपिक की, तीन वर्ग। तीन वर्ग में हम, मैंने आपको बताया था भाई, तीन वर्ग जो थे, पहला वर्ग जो था वो था पादरी, दूसरा वर्ग जो था वो था अभिजात, तीसरा वर्ग जो था वो था कृषक वर्ग। तो पादरी जो है वो प्रथम वर्ग में आते थे, अपने आप को इन्होंने सबसे ऊपर रखा हुआ था। अभिजात जो थे वो सेकंड वर्ग में आते थे, ठीक है, दूसरे नंबर पे, और कृषक जो है वो तीसरे नंबर पे आते हैं। कहने के लिए पादरी जो है वो फर्स्ट नंबर पे है, लेकिन अगर हम देखा सही तरीके से देखें, समाज को अच्छे से परखने का प्रयास करें तो पता लगेगा जो अभिजात वर्ग है वो ही सबसे महत्वपूर्ण है, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण कौन सा है? दूसरा वर्ग, यानी कि अभिजात वर्ग। इसको भी आगे हम समझेंगे। देखो, फ्रांसीसी पादरी इस बात पे विश्वास करते थे कि प्रत्येक व्यक्ति, हर एक इंसान काम के आधार पर तीनों वर्गों में से किसी ना किसी एक वर्ग का सदस्य जरूर होता है, ठीक है। और लेकिन वास्तव में सामाजिक क्रिया में अभिजात वर्ग की महत्वपूर्ण भूमिका थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि अभिजात वर्ग का भूमि पर नियंत्रण होता था। अभी मैंने आपको बताया ना कि सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण भूमिका होती थी वो थी अभिजात वर्ग की भूमिका। अब यहाँ पे बात अगर हम करें कि अभिजात वर्ग की भूमिका इतनी महत्वपूर्ण क्यों थी, क्या रीजन था, तो रीजन आपके सामने है भाई क्लियर। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि भूमि पर इनका नियंत्रण, यही इसका एक सबसे प्रमुख और सबसे मेन कारण था। चलते हैं हम अपने टॉपिक में आगे। बड़े भूस्वामी और अभिजात वर्ग राजा के अधीन होते थे। देखो, एक होता था राजा, राजा तो सर्वोच्च है यानी सबसे ऊपर है, इसके नीचे ही होंगे जो भी होंगे अभिजात वर्ग जो हो गए, या मान लो बड़े बड़े भूस्वामी। भूस्वामी का मतलब हमारा यहाँ पे ऐसे व्यक्ति से है जिसके पास बहुत सारी जमीन है, जो बहुत सारे जमीनों का मालिक है, वो बड़ा भूस्वामी है। ये सभी क्या होते थे? राजा के अधीन होते थे, ठीक है, राजा से ऊपर नहीं होते थे, बस इतना आपको ध्यान में रखना है। कृषक जो होते थे वो भूस्वामी के अधीन होते थे, यानी कि अगर मैं यहाँ पे एक ग्राफ बनाऊं, एक टेबल बनाऊं, तो सबसे ऊपर है राजा, राजा के बाद कौन से आते हैं? अभिजात वर्ग, अभिजात वर्ग या फिर मैं यहाँ पे भूस्वामी भी लिख सकता हूं। और अगर मैं भूस्वामी से भी नीचे लिखूं तो यहाँ पे आ जाता है कृषक, यानी जो कृषक है वो सबसे नीचे आता है, ठीक है। तो कृषक जो होते हैं वो भूस्वामी के भी अधीन होते हैं। अभिजात वर्ग जो था वो अपनी संपदा पर स्थायी तौर पर नियंत्रण रखता था, यानी कि अभिजात वर्ग की जो संपत्ति होती थी, उसका जो पैसा होता था, उसके पास जो भी संपत्ति हो, चाहे जमीन हो, चाहे वो जायदाद हो, चाहे उसके पास जो भी हो, एक्स वाई जेड कुछ भी उसकी संपदा है, वो स्थायी तौर पर उसी की होती थी, यानी कि उसका उस पर पूरा नियंत्रण होता था। अगर अभिजात वर्ग चाहे तो अपनी सैन्य क्षमता बढ़ा सकता था। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन आपको ध्यान में रखनी है कि अगर अभिजात वर्ग चाहे तो वो अपनी सैन्य क्षमता भी बढ़ा सकता था, स्वयं के न्यायालय लगा सकता था, चाहे तो अपना न्यायालय लगा सकता है, यानी कि खुद का, खुद की अदालत लगा सकता है, न्यायालय लगा सकता है। बच्चों, खुद का न्यायालय लगाना, आप देखोगे कि कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है यहाँ पे अभिजात वर्ग, यानी ये बहुत बड़ी शक्ति है इसके पास जो खुद का न्यायालय लगा सकता है। और इससे भी बड़ी बात तो आपको नीचे दिखेगी कि अपनी मुद्रा चला सकते हैं, यानी कि अपनी अगर मुद्रा ये चला सकते हैं तो आप ये समझ सकते हो, अंदाजा लगा सकते हो कि ये कितने ताकतवर हैं, कितने ज्यादा, मतलब कितना ज्यादा इनका महत्व है समाज में, इनकी क्या स्थिति है, आप यहां से अंदाजा लगा सकते हो हर एक बात का। आई आई होप कि आपको ये सारी बातें मेरी समझ में आ रही होंगी। बच्चों, आज मेरा पहला वीडियो है हिस्ट्री पे क्लास इलेवेंथ का, तो आपको कमेंट में जरूर लिख के बताना है कि आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। आप, आपके जो, अ, कमेंट होंगे उसको पढ़कर ही हमारा जो मोटिवेशन है, हमको मोटिवेशन मिलेगा ताकि हम आपके लिए आगे से और अच्छी वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे बात करते हैं कि अभिजात वर्ग की एक खास बात तो ये थी कि वे अपनी भूमि पर बसे सभी व्यक्तियों के मालिक होते थे। मान लो भाई ये अभिजात वर्ग है, उसकी भूमि है, या इस भूमि में जितने भी लोग रहते हैं, चाहे दस रहें, चाहे बीस रहें, चाहे पचास रहें, चाहे जो भी रहें, उन सभी का क्या होगा, मालिक जो होगा वो कौन होगा, अभिजात वर्ग। यानी कि वो अभिजात वर्ग का मतलब हम दूसरी तरीके से तरीके से अमीर वर्ग भी कह सकते हो आप इसको, ठीक है। अभिजात का मतलब अमीर भी होता है। तो ये जो अमीर वर्ग है, अभिजात वर्ग है, जिसकी वो भूमि है, उस पर रहने वाले जितने भी लोग हैं उन सभी का मालिक होता है वो अभिजात व्यक्ति, ठीक है। वे बड़े-बड़े खेतों के स्वामी होते थे, यानी इनके पास बहुत बड़े-बड़े खेत होते थे, बहुत सारी जमीन होती थी, बहुत सारी संपत्ति होती थी। इनका जो घर होता था उसको मेनर कहा जाता था। इनके घर को क्या कहते थे, मेनर कहते थे। तो ये जो छोटी-छोटी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है बच्चों। उनकी व्यक्तिगत भूमि कृषकों द्वारा जोती जाती थी। अब देखो इनकी जो पर्सनल भूमि है, जैसे मान लो आ, किसी भी व्यक्ति का जो अभिजात वर्ग का है उसका कोई खेत है। अब वो जब अभिजात वर्ग का है, वो बहुत अमीर वर्ग का है, उसके पास बहुत पैसे हैं, उसके पास बहुत संपत्ति है, उसके पास सेना है, उसके पास सब कुछ है, हर चीज पे नियंत्रण है, तो क्या वो खेत में जाके खेती करेगा? सिंपल सी बात है भाई, नहीं करेगा। तो कौन करेगा भाई उसके खेत में खेती? तो इसके खेत में जो खेती करता था वो कृषकों द्वारा होती थी, यानी कि जो किसान वगैरह होते थे वो लोग इनके खेतों में खेती करते थे। ऐसी ये यूरोप की बात पढ़ रहे हैं बच्चों, ऐसे ही आपको हमारे देश में भी तो पता है। भारत का अगर इतिहास पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा कि हमारे यहाँ पे जमींदार वर्ग होता था। सेम यही चीज है, जमींदार वर्ग होता था भारत में। जमींदार के पास बहुत सारी जमीन होती थी, जैसे कि यहाँ पे अभिजात वर्ग के पास है। और जमींदारों की जो जमीन होती थी उस पर कौन खेती करता था? जो किसान होते थे वो खेती करते थे। तो ठीक इसी प्रकार से यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अगर अभिजात वर्ग की, तो अभिजात वर्ग के जो खेत होते हैं उनमें जो खेती करता है वो किसान यानी कि कृषक करता है। तो आवश्यकता पड़ने पर, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ से हमारा एक क्वेश्चन बनने वाला है, मैं आपको समझाऊँगा, इसे ध्यान से समझो। जरूरत पड़ने पर युद्ध के समय पैदल सैनिकों के रूप में कार्य करना पड़ता था। कई बार ऐसा हो जाता था, मान लो युद्ध हो जाए, अब ऐसे में क्या करें भाई, जो अभिजात वर्ग है वो क्या करें, उसके जो नौकर हैं, यानी उसके यहाँ पे जो खेत में जो काम करने वाले किसान हैं, जो कृषक हैं, वो क्या करता है, इन किसानों को ही सैनिक बना लेता है, पैदल सैनिक के रूप में इनका यूज कर लेता है, ठीक है। तो इनको जरूरत पड़ने पर पैदल सैनिकों के तरह काम करना पड़ता था। पर आप बच्चों यहाँ पे ये ध्यान रखना कि ये किसान हैं, जरूरत पड़ने पर, सिर्फ जरूरत पड़ने पर ही ये पैदल सैनिकों का काम कर रहे हैं, यानी कि ये टेम्परेरी काम कर रहे हैं, ये कोई परमानेंट मतलब सैनिक नहीं है।
जरूरत पड़ने पे काम कर रहे हैं। परमानेंट सैनिक की जरूरत पड़ी क्योंकि कई बार युद्ध होते थे तो ऐसे में हमेशा किसानों से काम नहीं चल पाता था, ऐसे में इनको परमानेंट सैनिकों की भी जरूरत पड़ी, उन्हीं को फिर नाइट कहा गया। अब आगे नाइट वाला टॉपिक भी अपना है, ठीक है, वो भी आपको मैं यहाँ पे समझाने वाला हूँ। अब थोड़ा सा मैनर की जारी, जागीर के बारे में पढ़ लेते हैं। जागीर का मतलब होता है भाई, जैसे मान लो ये जमीन है, ये किसी अभिजात वर्ग का घर है, मान लो भवन है, जो भी है, और इतने से में उसका घर है, बाकी ये सारी की सारी उसकी जमीन, उसकी संपत्ति है। अगर यहाँ पे कुछ लोग रहते हैं, चाहे वो किसान रहते हो, चाहे वो कोई भी रहता हो, वो सारे उसकी जागीर कही जाएगी, यानी कि उसके अंडर में आ जाएंगे, ठीक है, उसके तहत आ जाएंगे। तो लॉर्ड जो है, मालिक जो है, सामंत जो है, लॉर्ड का अपना मैनर यानी कि भवन होता था। भवन, ठीक है, भवन यानी उसके घर को ही हम मैनर कह रहे हैं, उसका अपना भवन होता था। वे गांवों पर नियंत्रण रखता था, यानी कि गांवों पे उसका नियंत्रण होता था, इसीलिए तो वो अभिजात वर्ग है। कुछ लॉर्ड जो होते थे उनके पास अनेक गांवों के मालिक होते थे, यानी एक कोई एक गांव का मालिक है तो कुछ ऐसे भी हैं जो बहुत सारे गांव के मालिक हैं। जागीर इनके पास होती थी, इनकी जागीरों में वन भी होते थे, जंगल भी होते थे, और लॉर्ड जो है वो शिकार करते थे। अब आप देखो भाई, शिकार करना जो ये शौक होता है, ये नवाबों के ही शौक होते हैं, अमीरों के शौक, कोई गरीब आदमी थोड़ी ना ये सारे काम करता है। तो जो लॉर्ड है ये सामंत है, ये अमीर व्यक्ति है, तो इनके शौक थे शिकार करने के। तो इनकी जो जागीर होती थी, जागीर में जो वन होते थे, जंगल होते थे, उन जंगलों में जाके लॉर्ड जो होता था वो शिकार करता था। उनके यहाँ चरागाह होते थे, चरागाह जहाँ पे मतलब जानवर चराए जाते हैं, जहां पशु घोड़े ये सब चरते थे। चर्च भी होती थी भाई उनके यहाँ पे, ध्यान रखना, चर्च भी होती थी। और सुरक्षा के लिए दुर्ग होते थे। अब यहाँ पे दुर्ग क्या होता है, दुर्ग मतलब जैसे मान लो उसकी कुछ जगह है तो उसको घेरा करने के लिए बाहर किले टाइप का बना देते हैं वो, जहां से वो दूर तक देख सके, ऊंचाई से पे जाके देख सकें, तो इसको दुर्ग कहा जाता था। तेरहवीं सदी के आसपास की बात है बच्चों कि दुर्गों को बहुत बड़ा बनाया जाने लगा, ठीक है, दुर्गों को और ज्यादा बड़ा बनाया गया ताकि वहां पे क्या हो, नाइट के परिवार रह सके। अब यहाँ पे नाइट आ गया ना वर्ड, अब बात करेंगे यहाँ पे नाइट क्या होता है। बहुत सारे बच्चे जानते होंगे इस चीज को, पर हो सकता है कुछ बच्चे ना जानते हो कि नाइट होता क्या है। अभी थोड़ी देर पहले हमने एक चीज पढ़ी थी, हमने ये पढ़ा था कि अभिजात वर्ग जो था, जब युद्ध होता था तो वो जरूरत पड़ने पे अपने किसानों को ही क्या करता था, पैदल सैनिक के रूप में यूज कर लेता था। लेकिन हमेशा पैदल सैनिक के रूप में किसानों का यूज करने से काम नहीं चलता, तो ऐसे में उसे जरूरत महसूस हुई कुछ परमानेंट सैनिक रखने के लिए, यानी कुछ कोई ऐसा व्यक्ति हो, कुछ मतलब लोग ऐसे हों जो परमानेंटली उसकी रक्षा करने के लिए काम कर सकें या फिर उसके बॉडीगार्ड या सैनिक के रूप में काम कर सकें। तो ऐसे में जो एक नया वर्ग बना, इसी को हम नाइट कहते हैं। अब आगे देखो, नौवीं अगर हम बात करें तो नौवीं सदी में यूरोप में स्थानीय युद्ध जो थे वो होते रहते थे, आए दिन कोई ना कोई युद्ध चलता रहता था।
तो शौकिया कृषक यानी जो किसान है वो सैनिक के रूप में काफी नहीं है, वो परमानेंट सैनिक के काम नहीं कर सकते हैं। युद्ध के लिए कुशल अश्व सेना की जरूरत है। अब देखो, मान लो आपको कोई काम आता है, आपको अपने घर में सफेदी करनी आती है, तो आप जैसे ही दिवाली आएगी आप अपने घर में सफेदी करने लग जाओगे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप परमानेंट मतलब सफेदी ही करने लग जाओगे, आप प्रोफेशनली वो काम कर पाओगे, नहीं। इसका मतलब ये है कि जब आपको जरूरत पड़ती है तो आप उस चीज को कर सकते हो, लेकिन परमानेंट तो एक वही व्यक्ति कर सकता है जो उस काम में प्रोफेशनल हो, जो उस काम को अच्छे से जानता हो, हर एक स्किल उसकी जानता हो, ठीक है। हम उतना अच्छा नहीं कर सकते जितना अच्छा एक प्रोफेशनल कर पाएगा। तो यहीं पे किसान उतना अच्छा नहीं लड़ सकता जितना अच्छा एक सैनिक लड़ सकता है। तो ऐसे में क्या हुआ कि युद्ध के लिए कुशल अश्व सेना की जरूरत पड़ी और इसके, इससे एक नया वर्ग बना जिसको हम एक, जिसको हम नाइट कहते हैं। इसके लिए एक वर्ड यूज किया जाता है नाइट। तो आप इसको इस तरीके से पढ़ सकते हैं। लॉर्ड जो थे वो नाइट को भूमि का एक टुकड़ा देता था। लॉर्ड जो होता था वो किसान, नाइट जो होते थे उनको एक जमीन का टुकड़ा दे देता था। इस जमीन के टुकड़े को फीफ कहा जाता था। बच्चों ये छोटे-छोटे वर्ड हैं, आपको याद रखना है। नाइट का मतलब क्या होता है, फीफ का मतलब क्या होता है, सामंत का मतलब क्या होता है, लॉर्ड का मतलब क्या होता है। बहुत सारे वर्ड आपके सामने आएंगे। आप एक एक चीज को अच्छे से समझोगे ना बच्चों, तभी आपको मजा आएगा कोई टॉपिक समझने में। तो क्या होता था, लॉर्ड नाइट को भूमि का एक टुकड़ा देता था जिसे फीफ कहा जाता था, और उसकी रक्षा का वचन देता था कि भाई हमने तुम्हें ये टुकड़ा दे दिया, अब तुम्हें इस पे रहना है, अब यहाँ पे रहो और हम तुम्हें रक्षा का वचन देते हैं। तो फीफ देखो क्या होता है, फीफ जो है उत्तराधिकार में भी पाया जाता है। मान लो, अब उत्तराधिकार में कैसे पाया जाएगा मैं आपको यहां समझा देता हूं। मान लो ये लॉर्ड है, लॉर्ड ने एक एक्स नाम का आदमी था, लॉर्ड ने एक्स नाम के आदमी को कुछ जगह दे दी जिसको फीफ कहा गया। अब एक्स नाम का व्यक्ति जो है उसका एक बेटा है वाई। अगर एक्स जो है वो आदमी बूढ़ा होगा, जब वो मर जाएगा या मरने की स्थिति में होगा, तो वो मरने से पहले अपनी वो जो फीफ है यानी अपनी जो जमीन है वो अपने बेटे वाई को दे जाएगा। तो इस तरीके से ये जो फीफ होती थी वो उत्तराधिकार को भी दे सक-, दिया जा सकता था, यानी एक पिता अपने बेटे को भी दे सकता था। I hope आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुआ होगा। ये 1000 से 2000 एकड़, देखो भाई बहुत बड़ी जमीन है ये, 1000 से 2000 एकड़, उससे भी ज्यादा हो सकता था, कभी-कभी तो 2000 एकड़ से भी ज्यादा हो सकता था। इसमें नाइट की पंचक्की, चर्च, रहने का घर, ये सारी चीजें होती थी। तो क्या हुआ है बच्चों कि अपनी सैन्य योग्यताओं को बनाए रखने के लिए नाइट रोजाना बाड़ बनाना, घेराबंदी करना, रण कौशल का अभ्यास करते थे। यानी कि अपनी सैन्य योग्यता को बनाए रखने का मतलब, सैन्य योग्यता को बनाए रखने का मतलब है कि अपनी जो लड़ाई की योग्यता है उसको बनाए रखने के लिए प्रैक्टिस करते थे वो, घेराबंदी वगैरह करना, घेराबंदी मतलब सुरक्षा के लिए घेराबंदी करना, रण कौशल यानी रण कौशल में, अ, लड़ाई झगड़ा, प्रैक्टिस जो होती है ना लड़ाई की, युद्ध की, ये सारी चीजें वो करते रहते थे। और अभ्यास यानी कि प्रैक्टिस भी करते रहते थे। नाइट अपनी सेवा अन्य लॉर्ड को भी दे सकते थे, दूसरे लॉर्ड को भी दे सकते थे नाइट अगर चाहें तो अपनी सेवा, लेकिन जो उनका खुद का लॉर्ड है, जो उनका मालिक है, सर्वप्रथम वो उसके प्रति निष्ठावान होते थे, यानी कि उसके प्रति उनके मन में निष्ठा होती थी। तो आपको ये मैंने फीप भी समझा दिया है, नाइट भी समझा दिया है, सारे टॉपिक जो हमारे यहाँ पे समझ लिए हमने। अब थोड़ी सी हम यहाँ पे बात करेंगे बच्चों प्रथम वर्ग की। प्रथम वर्ग में जो है वो पादरी आते हैं, ठीक है। देखो राजा ने कैथोलिक चर्च को भूमि दे रखी थी, राजा ने जमीन दे दी भाई कैथोलिक चर्च को। कैथोलिक चर्च अब क्या करेगी, उस भूमि से टैक्स लेगी, यानी कि इस जमीन से चर्च को मिलेगा। तो कैथोलिक चर्च जो होती थी वो भूमि से टैक्स की उगाही करती थी, यानी टैक्स को लेती थी। यह एक शक्तिशाली संस्था थी। जो चर्च है वो शक्तिशाली संस्था है, क्यों? क्योंकि ये राजा पे निर्भर नहीं है। राजा ने जमीन दे दी, अब वो जमीन किसकी हो गई, चर्च की हो गई। अब चर्च उसमें टैक्स लेती रहेगी, यानी उसकी इनकम हमेशा आती रहेगी। पश्चिमी चर्च के अध्यक्ष जो होते थे वो पॉप होते थे, जो कि कहां पे रहते थे, रोम में रहते थे। पश्चिमी चर्च के अध्यक्ष कौन थे, पॉप थे। कहां पे रहते थे, रोम में रहते थे। पश्चिमी चर्च के अध्यक्ष कौन थे, पॉप थे। कहां रहते थे, रोम में रहते थे। तीन तीन बार हाईलाइट किया मैंने आपको इस वर्ड को, जो जो मैं आपको ज्यादा हाईलाइट कर रहा हूं ना, इन सब चीजों को आपको अपने दिमाग में बसा लेना है। यूरोप में ईसाई समुदाय का मार्गदर्शन जो करता था वो विपश करते थे, विपश, बिशप बोलते हैं सॉरी, और पादरी करते हैं, ये लोग इनका मार्गदर्शन करते थे। ज्यादातर गांवों में चर्च होते थे, मोस्टली ज्यादातर सभी गांवों में चर्च होते थे, जहां पादरी का धर्म उपदेश सुनने के लिए लोग हर संडे को आते थे। संडे के दिन आता था भाई पादरी, आके वो क्या करता था, लोगों को धर्म उपदेश देता था, यानी धर्म की बातें बताता था, धार्मिक बातें बताता था, जिसको सुनने के लिए क्या करते थे, लोग आते थे। पादरी हर व्यक्ति नहीं बन सकता था। अगर कोई व्यक्ति चाहे, मैं चाहूं तो मैं, मतलब हर व्यक्ति नहीं बन पाएगा, उसके लिए कुछ योग्यताएं होती थी। जैसे कि कोई कृषि दास है वो नहीं बनेगा पादरी। कोई शारीरिक रूप से बाधित है, मान लो उसे दिखाई नहीं देता, चल नहीं पाता, आ, बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, हाथ नहीं है, पैर नहीं है, कोई दिक्कत है, शारीरिक रूप से बाधित है, फिजिकल हैंडीकैप है, तो वो नहीं बन पाएगा पादरी। जो पादरी बनेगा उसको एक वचन लेना पड़ेगा। वचन क्या लेना पड़ेगा कि पादरी बन, जो वही व्यक्ति बनेगा जो जिंदगी में कभी शादी नहीं करेगा, यानी जो व्यक्ति शादी नहीं करेगा वो ही पादरी बन सकता है। एक चीज ये भी है, बिशप जो थे वो अभिजात माने जाते थे, अमीर माने जाते थे, क्योंकि इनके पास भी जागीरें होती थी, जागीरें होती थी, इनके पास महल होते थे, ठीक है। तो ये था बच्चों। यहाँ पे मैंने आपको स्कॉटलैंड, यहाँ पे स्कॉटलैंड है, यहाँ पे इंग्लैंड है, यहाँ पे इंग्लिश चैनल है, यहाँ पे गॉल है जिसे फ्रांस कहा गया था। ये मैंने आपको सारा का सारा मैप में बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा जो लास्ट लाइन है इसको पढ़ लेते हैं। कृषक की फसल का एक वर्ष के अंतराल में जो किसान होता है उसकी जो भी फसल आ रही है, मान लो किसान ने एक इतना ये पूरा का पूरा डब्बा जो है ये फसल से भर दिया, तो हर वर्ष के अंतराल में यानी गैप में उसे अपनी फसल का दसवां हिस्सा, जो छोटा सा उसका दसवां हिस्सा बनेगा, वो दसवां हिस्सा कृषक किसको देगा? वो चर्च को देगा। यानी कि ये कंपलसरी था, कृषक जो किसान होता था उसको अपना अपनी फसल का दसवां भाग चर्च को देना कंपलसरी था, जरूरी था, ठीक है। वो दान में देता था या टैक्स के रूप में देता था या कर के रूप में देता था, एक्स वाई जेड कुछ भी रहा हो, लेकिन उसको देना जरूरी था। और इसी दान को हम क्या कहते थे? टीथ कहते थे। ये वर्ड जो आ रहे हैं, टीथ आ रहा है, फीफ आ रहा है, नाइट आ रहा है, लॉर्ड आ रहा है, ये सारे वर्ड हमें थोड़े अटपटे लगेंगे क्योंकि जो ये इतिहास पढ़ रहे हैं हम विश्व का इतिहास पढ़ रहे हैं, यूरोप की बात कर रहे हैं, तो थोड़ी सी चीजें अटपटी लगेंगी, लेकिन हमको ये सारी चीजें समझनी है बच्चों। जब हम दो से तीन बार पढ़ेंगे वीडियो को अच्छे से, हमें अच्छे से समझ में आएगा। तो यहां से हमारा बच्चों वीडियो खत्म हो जाता है। फर्स्ट वीडियो था मेरा, कमेंट कर दें कैसा लगा, ठीक है। अपने दोस्तों को कम से कम पांच दोस्तों को शेयर जरूर कर दें, क्योंकि बच्चों बड़ी ही मेहनत के बाद ये एक वीडियो बनी है और मेरा जो फोकस रहेगा वो पूरा का पूरा क्लास इलेवेंथ पे रहेगा। मैं सोच रहा हूं, मैं ये चाह रहा हूं कि जैसे जैसे मुझे टाइम मिले मैं क्लास इलेवेंथ का मोस्टली ज्यादा से ज्यादा आप कोर्स करवाते जाऊं, ठीक है। जो भी बचा हुआ जो भी रह रहा है हर एक चीज को कवर करने की सोची है मैंने। अगर आप इन वीडियोस को शेयर करोगे, ज्यादा से ज्यादा व्यू आएंगे, ज्यादा से ज्यादा कमेंट आएंगे, तो मुझे लगेगा कि तुम्हें इन चीजों की जरूरत है और फिर मैं आपको बहुत मेहनत के साथ वीडियो बना के दूंगा। और ये भिक्षु जो है ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा, अगला जो हम सेकंड पार्ट पढ़ेंगे उसमें। तो यहां तक की वीडियो के लिए सभी को धन्यवाद और लाइक कर दें हमारी वीडियो को, कमेंट कर दें, शेयर कर दें अपने कम से कम पांच दोस्तों को, और आप हमें जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो अपलोड करते ही मैं सीधा ध्यान रहेगा मेरा कमेंट में कि कौन सा बच्चा क्या कमेंट करता है। जय हिंद, जय भारत।